यह एक बैंगलो सेल करना है टू यूनिट है 666 गर्जेट में शहबास के है फेस 7 में टू यूनिट का मतलब होता है कि तीन बेड्रूम डाइन डाइनिंग नीचे किचिन और उसके बाद बेस्मेंट भी है इसमें ये और सेम तीन बेड्रूम डाइन डाइनिंग किचिन उपर होता है ये टू यूनिट का मतलब होता है ये दो फैमिली रह सकती है दो अलग अलग रास्ते होते है तो अब मैं आपको घर दिखाता हूँ ये इसका लाउंच है ये बेस्मेंट के लिए नीचे रास्ता जा रहा है नीचे रूम बनावा एक ये इसका डाइनिंग एरिया है ये दर्वाजा बाहर से भी है ये इसका डाइंग रूम है ये दर्वाजा बाहर से भी है ये इसका नीचे ग्राउंड वाला किचिन है इसका दर्वाज़ा भी बाहर से है अगर आप इस टू यूनिट और ये तीम बेटरूम है एक बेटरूम ये है अटेज बाथरूम के साथ अलमारे अंदर बनी हुी है ये इसका बेटरूम है इसमें अंदर भी अलमारे बनी हुी है तीसरा बेड्रूम ये है ये इसका बाथरूम है ये मास्टर बेड्रूम ही लग रहा है इसमें दूंदर अलमारिया में बनी ही है तो तीन बेड्रूम ड्राइंग डाइनिंग किचिन लाउंच ये नीचे है ठीक है अगर आप इसमें इंटरस्टेट हों तो आप मुझसे राप्ता करें मेरा नम राजश पिरवानी है मेरा मुबाइल नमबर है 0301-825-9157 और दूसरा मुबाइल नमबर है 0301-260-4470 मेरा रियल स्टेट का कारोबार है रियल स्टेट के हवाले से आपको कोई भी काम हो डिफेंस मेरा आफिस है क्लिफ्टिन डिफेंस देजी सिटी भेरिया टाउं और पूरे कराची में पूरे पाकिस्तान में अगर कोई भी काम हो तो आप मुझसे राप्ता कर सकते हैं अब मैं आपको बेस्मेंट का व्यू कराता हूँ यह बेस्मेंट है इसमें भी एक रूम बना हुआ है एक स्टोर बना हुआ है यह डाइंगों को भार से रास्ता है यह बॉर्डर बात्रूम है यह बाहर का है यह गली है जो वहाँ जा रही है अब मैं आपको उपर का पोर्शन दिखा देता हूँ यह बुई गली है अब यह उपर का रास्ता अलग से सेपरेट है यह मुपर जा रहे हैं सेम पोजिशन उपर भी है फर्स्ट फ्लोर पे वेस्ट ओकम घर है छेस्टो चैसट गस का टू यूनिट में शहबास पे फेज सेविन में आता है यह मुपर आगे है यह इसका पॉडल बाथरूम है जो ड्राइंग रूम के सामने दिया हुआ है यह इसका ड्राइंग डाइनिंग है यह ड्राइंग रूम है यह ड्राइंग रिया है यह लाउंच है सेम पॉजिशन उपर भी है यह इसका किच्छन है उपर का अच्छा यह इसमें बेडरूम है मास्टर बेडरूम बड़ा वाला डबल पॉर्शन में यह मास्टर बेडरूम का बात्रूम है यह हम फर्स फ्लूर पर इस वकद देख रहे हैं देखे लो कितना बड़ा बेडरूम है यह दूसरा बेडरूम है फर्स फ्लूर का इसमें अलमारी है यह इसका बात्रूम है अब हम फर्स फ्लूर का तीसरा बेडरूम देख लेते हैं यह फर्स फ्लूर का तीसरा बेडरूम है यह इसका बात्रूम है इसमें भी अलमारी हैं बनी हुई है तो इस तरह ग्राउंड और फर्स मिला के इसमें छे बेडरूम हो गए छे बात्रूम हो गए और ड्राइंग रूम के लिए नीचे बात्रूम है उपर ड्राइंग रूम के लिए बात्रूम है और यह इसका टैरिस है वेस्ट ओपन घर है यह रहने के लिए बहुत अच्छा है इंवेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा है फ्यूचर के लिए बहुत अच्छा है यह में शहबाज है फेस सेविन यहां इत्याद है सामने इस तरफ इत्याद का सिगनल है इत्याद वादा रोड चल रहा है और यह शहबाज का रोड है यह सीड़ी उपर भी डारी है यह इसकी पूरी चात है जबर दस्त है वहत्रीन वहत्रीन एवन एवन यह इत्याद वादा रोड है पीछे यह सीड़ा सी विव जा रहा है सी विव जा रहा है सी विव यह मेरा यूट्यूब चैनल है प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब करें बरादी घंटी बेल आइकन को दबा दें मेरा चैनल राजेश पिरवानी के नाम से मैंने यूट्यूब चैनल बनाया पॉपटी के हवाले से ताकि आपको अपडेट मिलते रहेगी अपडेट मिलती रहेगी अब बापस नीचे जा रहे हैं फर्स फ्लूर पे मेरा नाम राजेश पिरवानी है मैंने शोवेज में भी काम किया टीवेट ड्राम में उस सवाल इससे भी मेरे के काम हो तो मजे जरूर बताएं पपड़ी आउरे से कोई भी काम हो तो मैं खिरमत का मोका दें और इसके इलावा मेरा डॉक्यमेंटेशन का काम है अगर आपको डॉक्यमेंटेशन के हवाले से पॉपर्टी कोई भी हल्प चाहिए हो तो वो भी हम करते हैं मैं करता हूँ उस सवाले से भी आप मुझसे बात कर सकते है थैंक यू जब सेलावा एक यू